वेल, भाई लोग अगर पोकर खेलना सीखना है तो उसके रूल्स तो समझने पड़ेंगे ना। अभी समझो आप क्रिकेट खेलना सीख रहे हो और पता ही नहीं कि भाई ये सिक्स है ये वाइड है, अगर आपको ये सब ही नहीं पता तो खेलोगे कैसे? तो वेल पोकर में भी ऐसा ही है और इसको सीखने के लिए आपको सीखना होता है हैंड रैंकिंग चार्ट। ये सीख जाओगे तो आप पोकर नहीं सीखे, आधी चीजें सीख चुके होंगे। देखो पोकर में क्या होता है, हर प्लेयर जो टेबल पे बैठा है उसको दो पत्ते मिलते हैं, दो पत्ते पर पर्सन मिलते हैं और पांच पत्ते खुलते हैं कॉमन सबके लिए। तो दो आपके पास है, पांच कॉमन है, कितने का कॉम्बिनेशन हो गया? सेवन कार्ड्स हो गए टोटल, दो आपके पांच कॉमन। इन सात में से आपको बेस्ट फाइव का कॉम्बिनेशन बनाना होता है। जो जिसके पास बेस्ट फाइव का कॉम्बिनेशन हो गया वो विनर है वो हैंड का। तो अभी ये बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन है क्या, वही तो हैंड रैंकिंग चार्ट यूज होता है। तो अभी मैं आपको हैंड रैंकिंग चार्ट एक्सप्लेन करता हूँ। बॉटम से टॉप पे जाएंगे कि सबसे सबसे लो का सबसे लो क्या होता है एंड सबसे बेस्ट क्या होता है, ये आपको मैं बताता हूँ। तो देखो सबसे पहले बॉटम पे होता है हाई कार्ड। समझो आपके पास है एस एंड थ्री, बोर्ड पे खुल गया है, कोई पांच कार्ड खुल गए, बट आपका एस और थ्री एक भी उनके साथ मैच नहीं हो रहा है, मतलब वहां पांच जो कॉमन खुले वहां एक भी एस नहीं है, एक भी थ्री नहीं है, तो आपके पास कोई पेयर नहीं है। तो अब आपके बेस्ट कार्ड्स होंगे क्या? तो समझो आपके बेस्ट कार्ड्स हो गए एस, क्योंकि सब जो सबसे हाईएस्ट कार्ड होता है एस हाईएस्ट होता है तो वो फर्स्ट होगा, तो एस हो गया। फिर एक जैक है बोर्ड पे, तो एस जैक, फिर नाइन सेवन थ्री, तो आपका ये combination ace jack nine seven three, five cards highest oriented में सबसे बेस्ट हो गए, तो आपका बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन ये हो गया। अब समझो किसी और के पास था किंग फाइव और उसका भी कुछ नहीं लगा, तो उसका बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा? उसका बेस्ट कॉम्बिनेशन होगा किंग जैक नाइन सेवन थ्री। तो basic at the bottom is a high card. I hope आपको समझ में आया है। इसमें किसी का कोई पेयर नहीं हुआ है, डबल कुछ भी नहीं हुआ है, तो हाई कार्ड्स के बेसिस पे जो आगे है वो जीत गया। कंफ्यूजिंग था? I hope not, because it's just gonna get exciting. अब सेकंड वाले केस की बात करते हैं। अब होता है पेयर। इसका मतलब क्या है कि आपके हाथ में समझो वही एग्जांपल में एस थ्री है, बट जो पांच पत्ते खुले थे वहां भी एक एस आ चुका है। तो अभी क्या होगा आपका combination of the best five cards, तो होगा एस एस, तो इसको बोलते हैं दो एस पहले साथ में आएंगे, फिर जैक नाइन सेवन। तो इस सिचुएशन में because of the two aces आपका पैर लग गया है। अभी सेम सिचुएशन में अगर सामने आपके किसी के पास होता जैक फाइव, तो उसका बेस्ट कार्ड क्या होता? उसका होता जैक जैक फिर नाइन सेवन थ्री। तो अगेन उसका भी पैर लग गया है, उसका भी जैक बोर्ड पे आ चुका है। तो यहां आपके दो एसेस जो पहले थे उसके दो जैक से ज्यादा भारी है, इसलिए यहां भी आपका हायर पेयर था, आप जीत गए। समझ रहे हो थोड़ा? डोंट वरी, आपको धीरे धीरे करके ये चीज समझ में आने लगेगी। इस पेयर के बाद क्या आता है, वो होता है थर्ड का, थर्ड हैंड रैंकिंग चार्ट में होता है टू पेयर। इजी है, एक्सप्लेन करूंगा समझ जाओगे। आपने इमेजिन किया आपके पास है एस थ्री, अब बोर्ड पे खुल गए जो पांच पत्ते खुले हैं उसमें एक एस भी है, थ्री भी है।
तो अब इस सिचुएशन में आपके बेस्ट फाइव कार्ड्स का कॉम्बिनेशन क्या होगा? एस एस पहले, फिर थ्री थ्री, बिकॉज उसका भी पेयर हो गया आपका, तो थ्री थ्री, और बाद में जैक, तो आपका हो गया ace ace three three jack. अब इस सिचुएशन में समझो उसके पास, सामने वाले प्लेयर के पास था जैक सेवन, तो वहां बोर्ड के ऊपर जैक भी है सेवन भी है, तो उसका बेस्ट कार्ड कॉम्बिनेशन क्या होगा? उसका होगा जैक जैक सेवन सेवन फिर थ्री। तो इस सिचुएशन में अगर बिकॉज आपके जो दो पेयर्स है एस एस उसके जैक जैक से हायर है, तो in this case again your two pair is bigger than his two pair, इसलिए आप जीत गए। तो ये होता है केस टू पेयर का। अब तक मैंने एक्सप्लेन किया है हाई कार्ड, जब कुछ भी कनेक्ट नहीं होता है तो खाली हाई के बेसिस पे चल जाता है। सेकंड होता है पेयर, जहां बस एक ही कनेक्ट होता है, एंड दूसरा होता है टू पेयर, जहां आपके हाथ में जो दो कार्ड्स है दोनों पेयर हो गए। नेक्स्ट आता है three of a kind. Simple exam देके, एग्जाम्पल देके ही बताता हूं। आपके पास है एस थ्री और जो पांच पत्ते खुले वहां आ गया ace ace king two five. भाई अब क्या होगा, आपके तीन कनेक्ट हो गए यार एक साथ, इसको बोलते हैं थ्री ऑफ अ काइंड। तो अभी आपका बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन क्या होगा, आपका होगा एस एस किंग और फिर जो भी एक्स्ट्रा कार्ड था, तो आपके ये पांच का कॉम्बिनेशन हो गया, तो आपके तीन एसेस हो गए, वो हो गया आपका three of a kind. Three of a kind के बाद आता है स्ट्रेट। ये भी थोड़ा अलग हुआ है। स्ट्रेट क्या होता है? स्ट्रेट होता है मतलब क्या कि बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन ऐसा है कि वो एक स्ट्रेट लाइन में है, one two three four five six seven eight nine ten. तो अभी एग्जाम्पल देखके बताता हूँ। इमेजिन करो आपके पास है नाइन टेन, आपके पास है नाइन टेन और जो पांच पत्ते खुले वहां खुल गया है seven eight jack five two. तो अभी आपका बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन क्या है, सेवन एट बोर्ड से लेंगे, नाइन टेन अपने लेंगे और फिर जैक। तो seven eight nine ten jack, आपका भाई स्ट्रेट लग गया है, five cards together in a line. So exactly आप यहां विनर होंगे। अब इसमें आप कैसे हार सकते हो कि अगर किसी का सामने वाले का भी स्ट्रेट हुआ बट उसका भारी स्ट्रेट हो गया, he has a longer straight, आपका seven eight nine ten jack था, उसका nine ten jack queen king suppose, तो ही इज द विनर. तो बेसिकली स्ट्रेट्स में भी अगर दो लोग के पास स्ट्रेट्स हो तो भी आप हार सकते हो अगर उसके पास लंबा स्ट्रेट हुआ। स्ट्रेट से भारी क्या होता है? स्ट्रेट से भारी होता है फ्लश, और फ्लश वो होता है जब आपका बेस्ट फाइव कॉम्बिनेशन कार्ड्स का ऐसा होता है कि सब कुछ एक ही सूट के हैं, मतलब पांचों बेस्ट कार्ड्स लाल ही हो गए, पांचों बेस्ट कार्ड्स चरकटी हो गए, पांचों बेस्ट कार्ड्स फल्ली हो गए। मतलब एग्जाम्पल देखिए फिर से, आपके पास है ace three of clubs, ace three of फल्ली आपके पास है, बोर्ड पे खुल गया किंग ऑफ फल्ली, जैक ऑफ फल्ली एंड बाद में सपोज टेन ऑफ हार्ट्स। जो चौथा कार्ड खुला वो खुल गया दुग्गी फल्ली। तो अब इस सिचुएशन में आपके बेस्ट फाइव कार्ड्स कौन से हो गए? आपके होंगे आपके दो फल्ली जो आपके पास थी और बोर्ड के ऊपर जो तीन फल्ली खुली, तो आपके पास बेस्ट फाइव में पांचों फल्ली एक साथ हो गई। दैट मेक्स अ फ्लश, और ये फ्लश स्ट्रेट को बीट करता है, थ्री ऑफ अ काइंड को बीट करता है, टू पेयर को, पेयर को, हाई रैंकिंग सबको बीट करता है। तो अगर फ्लश लग गया तो आप बाकी के सबको हरा दोगे। अब यही सिचुएशन में अगर आपका फ्लश छोटा है, समझो आपका फाइव हाई फ्लश है आपके, या समझो एट हाई फ्लश है, आपके पास एट ऑफ फल्ली, सेवन ऑफ फल्ली, थ्री ऑफ फल्ली, फोर ऑफ फल्ली एंड टू ऑफ फल्ली है, तो आपका वो फ्लश हुआ है और उसके पास एक का फल्ली हुआ है और उसका वहां से फ्लश हो गया, तो बिकॉज हायर फ्लश है उसके पास तो वो जीत जाएगा। दैट्स हाउ हर एक चीज में यही है कि अगर आपके पास हायर हुआ तो वो दो कैटेगरीज के अंदर भी आप जीत जाओगे। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कंफ्यूजिंग हो रहा है? डोंट वरी, ये वीडियो आप तीन चार बार तो देखना पड़ेगा ना, रूल समझने के लिए टाइम तो लगता है। बट अब फ्लश को क्या बीट करता है? फ्लश को बीट करता है फुल हाउस। फुल हाउस क्या है? फुल हाउस एक कॉम्बिनेशन है of a pair and three of a kind, जो अपन ने पहले पढ़ लिया ऑलरेडी। मतलब क्या, इमेजिन करो आपके पास है दो एक के, हाथ में ही दो एक के आपके पास, और बोर्ड पे खुल गया ace three three king deuce. तो अब आपके पास क्या है भाई, आपके पास दो एक के थे, तो आपके बेस्ट फाइव कार्ड्स का कॉम्बिनेशन क्या होगा? आपका बेस्ट फाइव कार्ड्स का कॉम्बिनेशन होगा एस एस जो आपके हाथ में, फिर एक बोर्ड से आप एस लोगे तो ace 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 three of a kind and दो तिग्गियां, तिग्गी तिग्गी, और यहां आपका हो गया है बेस्ट फाइव में तीन एसेस और दो तिग्गियां, जो एक थ्री ऑफ अ काइंड और एक पेयर है, which makes it a full house. इसको बोलते हैं फुल हाउस। तो अगर आपके पास फुल हाउस है तो भले किसी के पास फ्लश हो, भले किसी के पास स्ट्रेट हो, आपका फुल हाउस उसके स्ट्रेट्स को बीट कर लेता है। Four of a kind, three of a kind तो अपन ने पढ़ा। इमेजिन चार पत्ते कनेक्टेड साथ में ही लग रहे, क्या लगेगा ना, चार एक के एक साथ, क्या ब्यूटीफुल लगे, वो होता है four of a kind. Imagine आपके हाथ में है दो एक के और बोर्ड पे खुल गया ace ace five three jack, तो आपके बेस्ट फाइव कार्ड्स कॉम्बिनेशन क्या हो गए? आपके बेस्ट फाइव, बेस्ट फाइव का कॉम्बिनेशन हो गया ace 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 jack. आपके पास चार इक्के थे, that makes it a four of a kind. और ये इसके पहले जो भी हैंड रैंकिंग चार्ट्स पे थे सबको बीट करता है। एक इंपॉर्टेंट चीज मैं भूल गया कि जब आप फोर ऑफ अ काइंड कर रहे हो तो जो पांचवा पत्ता होता है वो भी एक्चुअली इंपॉर्टेंट होता है। तो इस सिचुएशन में आपके पास ace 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 jack है। अब इमेजिन करो बोर्ड पे ही चार इक्के खुल जाए, एस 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 तिग्गी, और आपके पास है किंग टू और किसी और के पास है जैक फाइव। तो इस सिचुएशन में आपके बेस्ट फाइव कार्ड्स क्या होंगे? Ace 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 king, उसका होगा ace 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 jack. तो क्लियरली पांचवा पत्ता आपका हायर था, भले दोनों के पास फोर ऑफ अ काइंड है, तो इसलिए आप जीत जाओगे। इजी, समझ में आया? डोंट वरी, एग्जांपल्स देखो, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। बट यार फोर ऑफ अ काइंड को और क्या बीट कर सकता है? फोर ऑफ अ काइंड को बीट कर सकता है स्ट्रेट फ्लश। याद है अपन ने स्ट्रेट की बात की थी कि पांचों पत्ते एक साथ कनेक्टेड होते हैं, six seven eight nine ten, nine ten jack queen king. तो स्ट्रेट फ्लश क्या है? और फ्लश में क्या पड़ा था कि पांचों पत्ते एक ही कलर के होते हैं, कलर नहीं सूट, तो एक ही ला, सब लाल ही है, सब फली है। तो स्ट्रेट फ्लश होता है जब पांचों पत्ते एक साथ स्ट्रेट लाइन में कनेक्टेड होते हैं और सब के सब एक ही सूट के होते हैं, मतलब nine ten jack queen king of लाल।
Nine ten jack queen king of फल्ली, ace two three four five of clubs. तो जब ये सिचुएशन होता है तब उसे कहते हैं स्ट्रेट फ्लश। और अगर आपका स्ट्रेट फ्लश लग गया तो सामने वाले के four of a kind, full house सब पीछे पर हार जाते हैं, बिकॉज आपका स्ट्रेट फ्लश है। ये ninth highest hand रैंकिंग चार्ट में होता है। Now coming to the final, the last of the hand ranking charts, इसे कहते हैं द रॉयल फ्लश। और रॉयल फ्लश क्या होता है? रॉयल फ्लश वो होता है कि स्ट्रेट फ्लश ही है और उसका एक अलग रूप है। जैसे स्ट्रेट फ्लश में अपने पकड़ा था कि उसके पास seven eight nine ten jack एक ही सूट का होता है, तो रॉयल फ्लश में खाली एक ही ऑर्डर होता है, ten jack queen king ace, ten से लेके एस तक ऑफ द सेम सूट। तो अगर आपका ten jack queen king ace suppose spades का लग गया, काली का, उसे कहते हैं रॉयल फ्लश, या फिर हार्ट्स का लग गया उसे कहते हैं रॉयल फ्लश। ये होना एक बहुत बड़ी रेयरिटी है पोकर में, बहुत सारे हैंड्स के अंदर एक बार ही आपका ऐसा होता है। एंड जब ये होता है तो वेल स्क्रीनशॉट ले लेते हैं पब्लिक, बिकॉज मजा बहुत आता है। So well these ten were your hand ranking charts. अभी आपको थोड़ा मुश्किल लगेगा, ऐसा लगेगा कॉम्प्लिकेट हो गया, बट ये बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। जब आप, अ, क्या पता पांच गेम भी खेलोगे तब तक आप एकदम नॉर्मल हो जाओगे। तब तक के लिए आपको गूगल पे बहुत सारे हैंड रैंकिंग चार्ट्स मिलेंगे। ये वीडियो को खोल के रख लो एंड जब पोकर खेल रहे हो इसके सामने आप प्रेफर कर सकते हो। सो वेल ये आप होप रूल सब समझ गए हो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा how to play poker, but उसके पहले इस वीडियो के रैंकिंग चार्ट्स को पूरा मग कर लो, पूरा मास्टर कर लो। Thank you for watching the video.